हाय फ्रेंड्स, मैं हूं जेसिका और आपके अपने jeshika vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं gehun ke aate से jalebi, और ये बिल्कुल क्रिस्पी है jalebi, बहुत खाने में अच्छी लगती है। आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए इसमें कितने अच्छे से चाशनी भी एब्जॉर्ब कर लिया है। और हम बनाने वाले हैं bread pakoda, बहुत ही सिंपल तरीके से आप jhatpat से बना सकते हैं और बिल्कुल स्वादिष्ट है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
और सबसे
सबसे पहले आपको हम बनाना बताएंगे jalebi gehun ke aate से। तो उसके लिए हमें बना लेनी है चाशनी, और यहाँ पे डालेंगे पानी, एक गिलास से कम डाल रहे हैं। उसके बाद इंडक्शन को ऑन कर देना है और यहाँ पे आप डालेंगे चीनी। तो एक प्लेट में ये इसको डाल देंगे, उसके बाद दूसरा प्लेट में भी है उसको भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हम दो प्लेट डाल रहे हैं चीनी को। और इलायची को खलबट्टे में कूट करके डालना है, बढ़िया से कूट लेते हैं। और देख सकते हैं अब ये बढ़िया से कुट गए हैं। तो इसी में हम डाल देंगे, इनसे फ्लेवर बहुत ही अच्छे आते हैं। और यहाँ पे ऑरेंज रेड फूड कलर डालेंगे, इनसे और भी अच्छे कलर आ जाएंगे। तो ऐसा उबाल आ जाने के बाद इनको चेक कर लेनी है और इनको बनाना है चिपचिपी चाशनी। थोड़ा सा आधा तार भी बनेगा तब पर भी चलेगा, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। और यहाँ पे एक कटोरी में ले लेना है गेहूं का आटा। तो यहाँ पे आधी कटोरी लिए है, आधी छोटी कटोरी। उसके बाद बेकिंग सोडा डालना है और ये गया एक चम्मच घी।
पानी
पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इन्हें मिक्स करेंगे। और देख सकते हैं जब इस तरीके से बैटर हमारा बन जाए, देखिए इस तरीके से बनाना है, इससे ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है और ना ही इससे ज़्यादा मोटा करना है। तो अब यहाँ पे चलिए बनाते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए एक पन्नी, इस तरीके से ये नमक की पन्नी है, इसमें बहुत ही बढ़िया jalebi बनते हैं। बैटर को इसी में डाल लेना है और इन्हें इस तरीके से पकड़ करके मोड़ देंगे। तो चलिए अब यहाँ पे हम इन्हें ऐसे बना लेंगे और इनको कैंची से कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको कट कर लेनी है। और यहाँ पे इंडक्शन पे कढ़ाई को चढ़ा दिए थे, ऑयल भी इसमें बढ़िया से गर्म है। ऑयल इसमें अच्छे से गर्म होना चाहिए तभी ये बहुत ही बढ़िया से फूल जाते हैं, क्योंकि इसमें बेकिंग सोडा भी मिला है। और हाँ फ्रेंड्स, इसे खाने में बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है कि इसको हमने gehun ke aate से बनाई है। बहुत बढ़िया लगते हैं, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे एक बन जाने के बाद चाशनी में डाल दिए थे। उसके बाद दूसरा जब आप डालें इसमें, तो उसके बाद ये जो पहले वाला था उसको हम निकाल लिए हैं और दूसरे वाले को डाल दिए हैं। और यहाँ पे हम तीसरी jalebi बनाने चल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए अब ये चाशनी अच्छे से डूबा हुआ था, अब ये इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया चाशनी, तो इन्हें निकाल लेंगे। और यहाँ पे ये भी फ्राई हो जा रहे हैं, तो उनको जैसे हम निकालेंगे जो चाशनी में है वैसे इनको डाल देंगे चाशनी में। तो एक एक करके ही आपको इसमें निकालना भी है और डालना भी है। देख सकते हैं आप भी कितना बढ़िया जलेबी का कलर भी आ गया है और दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। और उसके बाद यहाँ पे ये भी फ्राई हो गए हैं जलेबी, तो इनको भी चाशनी में डालेंगे। और इसी तरीके से आपको सारी जलेबी बना लेनी है। उसके बाद ये भी जब फ्राई हो जाएंगे तो इनको भी चाशनी में डाल देंगे। और अभी तक ये जो सारी जलेबी थी इनको हम थाली में रखे थे और अब इनको हम प्लेट में निकाल करके आपको दिखा रहे हैं। देखिए कितना बढ़िया बना है।
और इस
इसको अभी हम आपको तोड़ के भी दिखाएंगे, तो चलिए अब आपको तोड़ के दिखा देते हैं। एक यहाँ से ले लेना है और ये देखो कितना बढ़िया बना है दोनों साइड से। देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से बिल्कुल जूसी है, आप देख पा रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया बनता है ये जलेबी, खाने में बहुत अच्छे लगते हैं।
तो jalebi हमारी बन करके रेडी हो चुकी हैं और अब बनाएंगे bread pakoda. तो चलिए उनको भी देख लेते हैं कैसा बनता है। बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पे इंडक्शन पे कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं, सरसों का तेल डाले हैं। उसके बाद ये गर्म हो गए हैं तो इसमें डाल देंगे जीरा और उसके बाद डालना है बारीक कटा हुआ अदरक। जब ये थोड़ा सा पके तब डालना है बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, तीखा के हिसाब से डालना है। और ये जाएगा इसमें हम राजेश मसाला डालेंगे, इनसे बहुत ही टेस्टी आलू फ्राई बनते हैं। और अगर आपके पास राजेश मसाला ना हो तो आप यहाँ पे गरम मसाला, धनिया पाउडर, चाट मसाला भी डाल सकते हैं। उसके बाद बारीक कटा हुआ फूल गोभी डाल करके इन्हें चला देना है कलछुल से। थोड़ा सा पानी भी डालेंगे ताकि बढ़िया से पक जाए।
और टमाटर कटा हुआ, उसके बाद डालना है चाट मसाला। और जब ये मसाले अच्छे से पक जाएं तब डाल देंगे उबला हुआ आलू। तो यहाँ पे पहले से मिक्स कर लिए थे आलू को, इनको डालने के बाद कलछुल से चला देना है। अभी देखिए इसमें हमें टेस्ट के अनुसार नमक डालना है। और ये आलू मसालेदार फ्राई किया हुआ बहुत टेस्टी लगता है, आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तो अभी आलू फ्राई हो चुके हैं तो लास्ट में डालना है बारीक कटा हुआ हरी धनिया। उसके बाद एक कटोरी में लेना है बेसन और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, और अजवाइन डालेंगे। उसके बाद नमक जाएगा इसमें और हल्का हल्का पानी डाल करके इन्हें मिक्स कर लेना है चम्मच से। और देखिए इस तरीके से जब हो जाए, देखिए कितना बढ़िया मिक्स हो गया है। तो इनको एक साइड में रख देना है और ले लेना है ब्रेड। इनको इस तरीके से कट करेंगे, देखिए इस तरीके से सबको कट कर लेना है।
अभी इसमें फ्राई किया हुआ आलू लगाएँगे कुछ ऐसे। ये देखो, एक साइड में रखना है और ऊपर से एक ब्रेड को रख करके ऐसे बना लेना है। तो चलिए सबको बना करके तैयार कर लेते हैं। और बेसन के घोल में यहाँ पे डिप करना है और ऑयल भी अच्छे से गर्म है तो इसी में फ्राई कर लेना है, एक एक करके डालना है। और जैसे ये पक जाए तो इन्हें पलट देना है। इनको भी पलटेंगे और बढ़िया से फ्राई करना है। तो कुछ देर के बाद देखिए इनका कलर चेंज हो जा रहा है और अभी इनको हमें और फ्राई करना है। अभी ये कम पका हुआ है, कुछ देर के बाद देख सकते हैं। फ्राई हो जाने के बाद अब इन्हें हम निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं और बहुत अच्छे लग रहे हैं दिखने में, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए प्लेट में यहाँ पे रख लेना है और हरी मिर्च को भी फ्राई कर लिए हैं। साथ में लिए चटनी चटनी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप भी इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको। तो अगली रेसिपी आप क्या देखना चाहते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आया हो तो आप शेयर करें और लाइक भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।